दियर स्टुडेंट्स आज जैसी अपने सिलेबस दी फोर्थ पोएम उपागुप्त परे जानकरी प्रापत करांगे सब तो पहला असी इस दे पोईट परे जानकरी प्रापत कर दे हां इस पोईब नू बहुत ही मशूर पोईट जीना दे नाम तो तुससे सारे जने वाकिफ हूँ रबिंदर ना टैगोर जीने लिखिया हुए है रबिंदर ना टैगोर इना नू विश्व कवी किया जानदा है वर्ल्ड पोईट किया जानदा है नौ मई एठारां सो कहाट इसवी दे विच बेंगाल दे विच इनादा जनम होया एहे एक अमीर परिवार नालस पंद रहते सी ते इनादे परिवार विच काफी मेंबर सी एहे अपने परिवार दे विच अठमे पुत्तर सी हलाके कुल एहे चोदा पैंपरा सी एथे एक इंटरस्टिंगा ले है कि अरुबिंदर ना तैगोर जी नू बचपन दे विच किसे स्कूल छिनी पे जया गया उना नू करे ही पढ़ाया गया उना ने काफी सारे सब्जेक्स पढ़े ते उना दे अपने ही मैथड से पढ़न दे हलाके प्ले रीडिंग करना इननू सब तो ज़्यादा पसंद सी तो उनू पता है महाकवी काली दास आते शेक्सपियर ये दोने ही बहुत वदिया ड्रेमेटिस्ट रहे ने उना दे प्ले जे बहुत ज़्यादा पसंद कर दे सी काली दास जी दाता इना दे बहुत ज़्यादा परभाव सी इना दिया राइटिंग तो सानू पता लाग दाया इना पहुत ज़्यादा इंट्रस्ट सी बेंगाली पाशाच क्योंके उना दी मदर टंग सीगी फेर लंडन च गई ते ओथे बहुत ही परसीद एक विद्वान हुएने परफेसर हैंडरी मोरले ओना दे स्टूडेंट भी रहे ने जिना दे लेक्चेज ने इना नू काफी ज़्यादा परभावित किता है रबिंदा ना टेगोर जी नू इंग्लिश लिटेचर नाल वी इंटरस्ट सी उना उस देविच विए ना दा काफी इंटरस्ट सी पर इना ने ज्यादा तर पोईट्री अपनी बेंगाली देविच लिखी है ते कुछ ना दिया पोईम्स ने जमें संध्यागीत शिरी बंकिम चंदर चैटर जी जिना ने के साड़ा नेशनल सौंग वंदे मातरम लिख्या है वी मतलब इस पोईम तो बड़े प्रभावित हो ऐसी संध्यागीत तों बंकिम चंदर चैटर जी पर इना दा सब अधा तो जो मशूर जो अधी कोलेक्शन ओफ पोईम्स जड़ीक बुक जड़ी गितांजली सी ओ बहुत ही ज्यादा फेमस होई सी बहुत ही ज़्यादा परसिध होई सी गितांजली तो इना नू नोबेल प्राइज भी मिलिया सी उननी सो एक गल्थ लिख्या बच्छे उन उससो बाता साडे कई इंडियानजनू नू नू प्राइज मिलिया तै ठीक गल होर वी नोड करनाली बच्छे हो कि जदो एना नू लिट्रेचर देली नोबेल प्राइज मिलिया ताइहें फ़स्ट नौन यॉरोपियन परसनं भीसी पहले परसन जो युरोप तो बहार जिन अपने सखूला देए। ते उसदे राइटर रविंदना टेगोर जी अधे मैं बच्चियों हो चाहाँगा के सिरफ सदे देश दाही नेशनल एंथम इनानी नहीं लिखिया बंगलादेश दा जो नेशनल एंथम ऑविर विंदना टेगोर जी दा लिखिया हुय है क्योंके इना दी जड़ी अपील सी ओ पूरे संसार्दे विच है न अतलब संसार्द विच इना पूरे संसार्दे विच इना पसंद किता जानदा है सत्त अगस्त उनिस्वेक तालीस विच इस अननू छटके दुनिया तो चले गए लेकिन इना दे जड़े थोट्स ने ते जे आइडियाज ने ओ असी सदा फॉल्व करते रहांगे स्टुडेंट्स हुन असी इस पोईम दे बारे थोड़ा जानकारी पहला लेलेने हाँ इस पोईम दा नाम उपागुप्त है उपागुप्त इक बहुत पिक्षू होएने इहे साथे गौतमपुद दे डिसाइपल उना दे चले होएने मतलब क्योना दे असी क्यामानू मनन वालेने जमेंके तुसी पिक्दे विचेना दी तस्वीर देख रहे हूँ कुछ मैं उपागुप्त बारवी दसना चाहांगा इही साथे पारदे महान समराथ जिनननू अशोका दा ग्रेट कहा जानदा है ओस दे हे स्पिर्चुल गुरु रहेने मतलब अध्यात्मक गुरु रहेने उपागुप्त अशोक दे तुसी देख साथे हूँ के इस पूरी हिस्ट्री देविचेन दा काफी उच्छा था है बचेव इस पॉइंट दा जो मैसेज है ना बहुत ही ज्यादा डीप है समझन वाला मैसेज है जिमें के एक कहावत है केंदे भी जे साधे कोलू तान चला गया साड़ा चला गय दो कोई गल ने कुछ भी नहीं गया क्रूइसान ना मातर चीज पीसज चला गया ऑफेरा जुगा कोई कल ले जह साथी सेच चली गई ता कुछ चला गया असी सौचिए कि हाँ कुई चीज साथी चली गई जिस दा था सनू सोग मनाना चाहेए क्योंकि चली गई पर जेकर साड़ा क्रेक्टर चला गया, तब फेर बच्चेव सारा कुछ चला गया, यही इस पोइंग दा मैसेज है, बच्चेव इस दे विच अरविंदना टेगोर जी ने जो सानू मैसेज देता होई है, कि जो यूथ एंड फिजिकल ब्यूटी है, जो साड़ी शिरीरक सु आपा देखने ही देखना है, पर जो चीज रहन्दी है, पर्मसेटी है, और की रहन्दी है, लव फोर हुमानिटी, बच्चेव जडे तिन वर्डस एना, हैलश दे विच, लव पूर हुमानिटी, एह हमेशा परमसेट रहन्दी है, यह कदेवी हाहिए खतम एवाज भी यह पोइम दियां टोटल 22 लाइन ने जड़ियां 12 लाइन दे विछ इक सीन दा जिकर है थे जड़ा सीन है यह है रेनी सीजन दा सीन है पहला सीन है तो बाद अगलियां जड़ियां लाइन दे तेरा तो लेके 22 तक वो उस दे विच सीन दूसरा आजाना है ते जिस दे विच स्प्रिंग सीजन दा जिकर है इस तरह है पूरी पोईम दो सीजन दे विच दसी गई है जिस दिया 22 लाइन्स ने ते ए पोईम पूरी नेरेटिव टेकनीक नाल बच्चे लिखी गई है इस दे विच पूरा विर्तान दस्यागया है कट नाल दा था आill है नेरेटिव टेकनीक यूज में क्या ते पोईम बच्चे काफी ज्यादा सिंबॉलिक हैं मतलब हो गया के इस दे आन वाले स्टोरी दे बारे थोड़ा जा पता लगदा है उसनों असी सिंबल्स केनने है ता सिंबोलिजम बहुत है इस पोईम देविच जिमे जिमे असी पोईम पढ़ांगे ता सनु इस सारे सिंबल्स जिमे जिमे आनगे मैं तो नू दाज़दा जाऊंगा ते इक होर चीज ते एक होर आ जाज़़ा था सिंबलीक पोईम दी रेडिंग स्टाट कर दू जआए कि जिमे दिदू पोईम देयं हायले सिंबोलिक पोईम नेरेटिव टेकनीक देना लिखी गई ते इस पोईम दे विच किसे तरह सामनों कोई बचसell राइमिंग नहीं नहीं वे राइन दे विच नहीं लिखी गई पोइम स्टुडेंट सुना सी पोइम दी रीडिंग स्टार्ट कर देया उपागुप्त दिसाइपल ऑफ बुद्धा ले स्लीप इन दा डरस्ट बाई दा सिटी वाल ऑफ मत्रा ता पली लाइन दे विच ही साड़े में करेक्टर उपागुप्ती एंट्री हो जान दी है ता उपागुप्त मैं तो उन्हों जेवें के पले ही दस्या है गौतम बुद्ध जीदा हो, डिसाइपल है, नदा चेला है, उननान वाला है टिव किठे पे नोगें हाया, इन दा ड़स्ट, ड़स्ट मतलब जमीन ती लेटया हो बाई दा सिटी वॉल ऑफ मत्रा, मत्रा ही जो सिटी वॉल है, जो शेर दे नाल दी दी इवार है उस दे नाल ही जमीन थे हो लेटya है तबच्यों मैं दसेत आनों के एप बड़ी ही सिंबॉलिक पोई मैं पैली लाइन देविची सिंब आजना है हुन उपागुप्त कौन है एक नचुरली संत है हो सेंट है क्योंके उसने दुनियावी जो मोम आया है उसनों छड़ दिता है क्योंके गौतम बुद्धियां टीच जिनने भी लैंप्स ने कोई जड़े लाइट्स ने ओ सारियां बंध हो गियां मतलब क्योंके रादा टाइम है लैंप्स वर ओल आउट डोर्स वर ओल शट सारे करांदे दिर्वजे बंधने सुनसान है सारा कुछ एंड स्टार्स वर ओल हिडन बाई दा मर्की स्काई ओफ अगस्ट ता अगस्ट दा महिना है अगस्ट दे महिने दे विच तो उनों बता है मर्की स्काई मर्की स्काई दा मतलब हुंदा बच्चे ओ क्लावडी स्काई क्लावडी स्काई मतलब के क्लावड चाहे हुए ने बदल चाहे हुए ने असमान बदल अनाल के रहा हुए है त कोई किसे तरह दा तारा नजर नहीं आ रहा है उस दी रोश्णी नहीं है सारे करांदी दर्वजे बंदने सारियां अधर उद दियां लाइट्स बंदने लेकिन उना सारे दे विच जड़ा उपागुपत है जो एक सेंट-like figure है जो गौतम बुद्दा मननवाला अनिवाई है ओहो जमीन ते लिटा हुया है मत्वरा सिटी दे वाल दे नाल ता स्टुडेंट्स साथी पोइम दी जो दूसरी क्रेक्टर है उस दी एंट्री अगली लाइन दी विची क्विस्चन दे फॉर्म चूंदी है ता लिखिया है Whose feet were those tinkling with anklets? ता हुने थे एक सानो पता लगदा है के anklets पाई हुए है आइंकलेट सानो पता है बच्चे ओ चांजर नू कहा जंदा है पैजेब नू कहा जंदा है ता उस दी तिंकलिंग दी आवाज आ रही है कोई लड़की है जिसने के anklets पाई हुई है उस दी जो अवाज है चांजर दी जो चंकार है उस दे पैरां चुआ रही है ते ओ एक दम touching his breast of a sudden ता उस दा जो पैर है ओ हो एथे हीज लिखिया ता एथे गल उपागुब दी आ रही है के मेरी चाती दे नाल किस दा पैर टकराए है ते कौन है उन नाचली ओ लड़की है जिसने के anklets पाईया हुई है जिस दी anklets दे विच्चों आवाज भी टिंकलिंग दा मतलब है थे जो मतलब दसे है कि जो आवाज हुंदी है चांजर्दी ओ भी आवाज आ रही है ते ओ दी चाती दे नालो टकरान दे He woke up started ओ एकदम हैरान होके उठदे startled दा मतलब हुंदा बच्चे ओ बिलकुल हैरान होना ता ओ एकदम उठदे and a light from a woman's lamp fell on his forgiving eyes ते जिवे ही उठदे ता उस लड़की दे हाद दे विचिक light है कोई उसने दीवा पकड़या हुया है ता उस दे lamp दी light जड़ी है उस दियां forgiving eyes दे उपड़ पेंदियाने हुन एथे forgiving eyes क्यों लिख्या हुया है क्योंकि एथे बच्चे ओ ता नू पता है के उपगुप्त एक बहुत पिक्षू है ते ए जड़े संत लोग हुन्दे ने इस एनदियां eyes हमेशा माफ करना लिया हुन्दियाने ओ किसे तरिक्ये दा कोई जदो उठ दायता हो गुसा गिला नहीं करदा ओ दियां अखा तो ये चल करे है कि उसने उस लड़की नुँ माफ करता जो उस दिनाला की टक रही है स्टुडेंट्स नेक्स लाइन दे विच जो साड़ा सेकिंड क्रेक्टर आई है लड़की उस दे बारे दसे आगया कि कौन है इट वास दा डांसिंग गर्ल स्टार्ड विद जियूल्स पर एस डांस दे वालीप साऑ हम a souAg हम दे राज लाज दरबार दे वीच नुछ है स्टार्डविद जियूल्स ने बहुत सारे ग्यानेभाई रही हुए ने भएरिंगा ब्लू मैंटल तर्कों अपने जो अशाक है उस दे उपर एक बलू रंग दा साऑ है मेंटल लिक्तरांदी बच्यों स्लीवलेस ड्रेस हुंदी है जो बाकी ड्रेस दे उपरों दी पाई जान दी है ता हलके जे पीले रंग दी पेल बलू कलर दी है मेंटल जो वड़ी ड्रेस है उपाई हुई है ड्रंक विद दा वाइन ओफर यूथ ता बच्यों है थे वाइन दा मतलग हुंद है शराब ता उहो अपनी जवानी दे नशे दे विच चूर हुई है वैसे थे कभी ने बहुत ही सोना मेटाफोर यूज किता है जिस तरह कोई शराब पीके नशे चूर हो जान दा है लेकिन ए लड़की जो नर्थकी है एह अपनी जवानी दे नशे दे विच चूर है ता ही थे लिखिया है ड्रंक विद दा वाइन ओफर यूज ता बहुत ही स अपना जो लेंप उसने हाथ विच पकड़ा हुआ उसनो थोड़ा जा निचे कर दिया है लोड़ अथे की देख दिया है कि उसनो बहुत ही खूबसूरत चेरा जो बहुत ही औस्टीरली है औस्टीरली दा मतलब दा बच्चों बिलकुल सिंपल बिना किसे मेक अप तो कुछ निच नहीं लाया हुआ ता बहुत ही सिंपल जा चेरा बहुत ही खूबसूरत चेरा उसनो दिख दा है ते चेरा किस दा है उपागुप्त दा फर्किव मी यंग असेटिक सेट दा वूमेन उनो लड़की जो है उपागप्त नालाके टकरां दिया है उसनो देख दिया उस तो बाद उस तो हो माफी मंग दिया क्योंके उसना लटकराई आ कि उगेंदी मैनू माफ करो है नौजवान संत असेटिक दा मतलब एथे संत तो वो बड़े ही आदर पूर्व को नो कहन दिया है ग्रेशिसली कहन दिया है तुसी मेरे का रहा हो, come to my house उन देखो उसनो अपने कर जान ली इनवाइट कर रही है हलाके उसनो जान दी नहीं कौन है सिरफ उस दा उसने चेरा देख जो उसनो बहुत ही beautiful लगया है तो उसनो दे बच्यों, adjective है है के जमीन ते तू उड़ परी, जमीन दे उपर तू पर आई ए तेरे लिए सही बैड नहीं है, is not a fit bed, तेरे लिए अच्छा बैड नहीं है, तू एथे नासो, तू मेरे कार आके अराम कर, तबच्यों एथे ए गल देखना ली है कि वो लड़की इराज नर् उस तरहां दे महोल च रहंदी है, उसनु किसे भी अजनबी परसन नो अपने कार बलाना, उनु कोई वड़ी गालनी लगवी, ता ओ देखो किस तरहां उसनु इन्वाइट कर रही है, तै बच्यों मैं एथे तो अनु दसना चाहांगा, कि मैं शिर्वादे विच तो अनु क तो उनु उस तो पता लग सागद है, कि वो किस तरहां दी लड़की है, या उस ता क्रेक्टर किना उचा है, तो अनु दसना चाहांगा, कि पूरी पोईम देविच ए जो लड़की है इस दा नाम नहीं आंदा, पर मैं थोड़ी जी रिसर्च किती ते मैंनु पता लगया, क ये जड़ी पोईम है, ये बेसिकली बंगला लेंग्वेज देविच लिखी गई सी, रुविंदना टेगोर जी द्वारा, तो जड़ी पोईम उस दा नाम है अभिसार, ता ये अभिसार पोईम दी इंग्लिश एडप्टेशन है, मतलब अभिसार जड़ी पोईम सी ए लेकिन जड़ी तानु हुने पढ़ाई जा रही है, ये इस दी इंग्लिश एडप्टेशन है, मतलब के इस दी इंग्लिश देविच टांसलेट करके लिख्या गया है, ते ये लिख्या भी रुविंदना टेगोर जी नहीं है, मतलब दोने अभिसार दी जो बंगला वाली पोईम है, ते जो तनु हुन उपागुप्त वाली जो पोईम दिख रही है, एस दोने ही पोईम अरविंदना टेगोर जी नहीं लिखिया ने, अभिसार देविच जड़ी ये लड़की है, इस दा नाम है वासवदत्ता, ए लड़की दा नाम वासवदत्ता है, ते ये दो अपनने लेगी कहानी है, जड़ना दी कहानी है, दा यंग असटिक आंसरय्ड, वुमें, गो ओन यॉर वे, उन्हों जड़न जड़की जड़ा यांग अजवान संत है, जिसना नाम उपागुपत है, ओ उत्तर दिनदे है, के हे इस तरी, गो ओन यॉर वे, तु अपने रस् जिस रस्ते तो चल रही है उसे रस्ते ते चल वेन दाट टाइम इस राइप जदो समा सही होएगा आई विल कम टू यू फिर मैं तेरे को लिया माँगा उन तुसी बच्चे ओ देखो के एक और जिसनु जो के एक जही नोजवानु जिसनु पहला नहीं जान दे सिरफ उस तो ओ अट्रेक्ट होके उसनु अपने करदा इंविटेशन देन दिया कि तु मेरे कर चल उसनु ओ नोजवान संथ जड़ाए आंसर देन दे, के है औरत तो अपने रस्ते honest दूचल रहए है उसी रस्ते तूचल जदो time सही आएगा मैं तेरे को लिया मागा उन एथे हैं बहुती सिंभॉलिक तौमना दस्यासी ना कि पॉइम बहुती सिंभॉलिक हाईली सिंभॉलिक है एथे सिंबल है उन एथे कई बच्चे ने मांचे है ए आएगा क्वेस्चन के ओह जड़ा संथ है उस वह मैंनों समझावी सकत है के तुम यह जो कम कर रही है उपागुप्त जीहां नहीं करदा क्यों क्योंके बच्चेव ओह गौतम बुद्ध पहरोकार है ते गौतम बुद्धी जड़ी fundamental preaching है बच्चेव ओ है कि बी अलाइट मैं थे लिख देना है बी अलाइट अन्टू यूरसेल्फ उन एदा मतलब की है कि कोई भी इंसान है ना किसनों कॉपी ना करे एक परमात्मा ने उजदे अंदर एक जोट जगाई है उस जोट नों खुझ जगावे बी अलाइट अन्टू यूरसेल्फ उसनों लबबे ते उसनों जाने और फेर साच ते चूटता पता लाए यह जड़ी प्रीचिंग है बच्चे उए गौतम बुद्धी फंटामेंटल प्रीचिंग है जिसनों के उपागुप्त जिसते चल रहे है जिसनों के उपने उसने जीवन दा सिदान बनाया हुए है ऐसे कारके उस लड़की नों जो गल्द रस्ते ते जा रही है जिसनों नहीं रोकदा वो कहनदा भी जड़ा तू रस्ते चुने तो उसे रस्ते ते चल क्योंके उसनों पता है कि जिस रस्ते ते चल रही है वो अंदकार परया हनेरा परया रस्ता है किसे ना किसे दिन जाके इस लड़की नो अपने आप ही पच्टावा होएगा विजड़ा मैं रस्ता चुने हैं ए रस्ता सही नहीं है ते फेर उसे समेधी गाल कर रहे हैं I will come to you when that time is right जदो समय आएगा जिस टाइम तनू पता लगेगा कि हां मैं गलस सी फेर मेरे उथे असर भी होएगा उना थे बच्चे तुसी एग नोट करो कि जे उस टाइम उसनू समझानदा वी उपागुप्तुस लड़की नो क्योंकि असी पहला पढ़ चुके हैं कि शी वास ड्रॉंक विद्धा वाइन ओफर यूथ ता उस टाइम ता हो अपनी जो जवानी है उसे न जदो समा सही आएगा फिर मैं तेरे को लेया माँगा सडनली दा ब्लैक नाइट शोड इट्स टीथ इना फ्लैश ओफ लाइटनिंग ता जिमी उपागुप्तुस लड़की नो कहनदा है कि तु अपने रस्ते चलते मैं सही समें तेरे को लाऊंगा ता इकदम जड़ी रात काली रात हुंदिया उसमें उहो एकदम उथे एक चमक आंदिया बिजली दी ना फ्लैश ओफ लाइटनिंग जी मैं तुसी पिक दे विच देख रहे हूं बिजली कड़क दीया ते एकदम उथे इस तरहां दी नजारा को तक जा वापर्द है एन दा स्ट्रॉम ग्राउल फ हुन दीया है दा वोमेन ट्रैंबल इन फियर अफ सम अन्नोन देंजर तो जडी लड़की है ओई सवाज नू ते इस तरहां दी लाइटनी नू सुनके या देखके बहुत ही जादा ट्रैंबल हुन दीया मतलों कि उसनू कंबनी जी छेड़ जान दीया हूँ ते क्यों क्यों संज नificaciónई है हुए है से अन टकान देसं दीया मतलू इसांड़ इस ताहते हैं वे इस शेंा तो पिल्डेय लाइन की अन रहते होँंॉफिऊ नू लाइन थे सिम्बल इयूग है ओडिस व्ड भल्य शोर् सचछी टीठ तूनु पत्छा फिर्समचिशन दीवान उन तो प human emotions use कर दे हैं ता ओस टेम सी कहने है कि पर सौनिफिकेशन यूज़ है ता एथे हुं देखो black night showed its teeth आम तो रते teeth किस दे हुं दे हैं इंसान दी हुं दे हैं या जानवरा दे हुं दे हैं लेकिन एथे कि एक black night जड़ी है काली रात स्या रात अपने दंद दिखांदी है दंद दिखांदी न मतलुब किया है कि उत्या आसमानी बिजली कड़क दिया उसनों कह रहे हुं लेकिन देखो किने सोने वर्ड्स कभी ने यूज़ किते हैं ता क्योंकि black night देली human emotion वरते आ गया है तास यह कहांगे कि इस जग दिखिस किते हैं अपने प्रीविए स्लेक्स देविच तामयता उनों अपर दिते हुए लिंक तुसी जाके ए सारे जो पोईटिकल डिवाइसी हैं जो के कवीता देविच कभी तरना तरना यहां यूज़ कर दा है ता तुसी एज देवारे चंगी जानकारी प्रापत कर क्योंकि ए वोमेन दे ले आन अले समय जो को आस देविच ले हैं चंगा समय नहीं आ रहे हां आन वाले टा imprint विच उदे प्रतिहे सूचक है, some unknown danger, ऐसे करके उजड़ी औरत है, वो इस टाइम डर रही है, वो कबरा रही है, ताइथे है some unknown danger जड़ा है, एक तरहादा symbol यूज हुए है, ता स्टुडेंट्स इस तो बाद साड़ा second scene शुरू हुंदा है, तो उनों पता है, पहले हैं 12 जड़ा हुंदा है, आफ्टर 7 मुन्स दा टाइम है, सत महिन तो बाद दा है scene है, मैं जड़ो अभिसार पोईम थोड़ी जी पड़ी सीता उस तो मुन पता लगया, ता exact 7 महिन तो बाद ये वला scene है, ता कि में हुंदा है, कि दा ब्रांचीज ओफ दा वेसाइड ट्रीज व जड़े जड़े रोडसे जल ढहिना ब्रांचीज द भीसास द जा भिसार गात ब्रांचीज देन ता कि बसंदा टाइम है, ता हो की रहा है कि तो दूरों गे नोट्स अफ फलूट, फलूट मतलब बंसरी, बंसरी दे खुशी परे नोट्स जड़ेने, ओह दूरों किते आ रहेने, फलोट कर देवे, तैर देजी आ रहेने, केडी हवा दे विच वाउम सप्रिंग एर, जड़ी सप्रिंग बसंत रूदी, जड़ी क निगी जी हवा हुं दी है, ओह दे विचो फ्रॉम अफार, कितो दूरों है, जड़ी उस बंसरी दिया, जड़ीया, तान है हो, कितो सुनननू मिल रही है, दाट सिटिजन्स हैड गॉन तु दा वुड्स फॉर दा फैस्टिवल ओफ लार्स, उस शैर दे लोग, मतलो मतरा निवासी जड़े ने, ओह जंगल दे विच गए ने, फैस्टिवल ओफ लार्स नू मनान दे लई, फुलान दा तिहार है, उस नू मनान दे ली गए हुए न बसंतरुत है, कम कर कर के वेलेने लोग, ता हुन जंगल दे विच गए ने, बसंतरुत नू मनान दे ली, फुलान दे ली जंगल च गए हुए ने, फॉरम दा मिड्स काई, गेज दा फुल मून ओन दा शैड़ोज ओफ दा साइलेंट ताउन, ता हुन मिड्स काई तो, देख रहे हैं, तक के देख रहे हैं, कौन फुल मून, फुल मून पुर्ण माशी, जिमें पुर्ण माशी दा चंद जड़ा हुए, पूरा चंद हुए, ता हुँ देख रहे हैं, दा शैड़ोज ओफ दा साइलेंट ताउन, साइलेंट ताउन मतलब तो, मतलब तनमा पहले किने सोने वर्ड जडेने कभी ने यूज किते ने ताउन दी साइलेंस नो दखान दे लई उस सुनसान जे एरिया नुदसन दे लई बहुती वदिया वर्ड जडेने कभी ने यूज किते हैं दा यंग असेटिक वास वाकिंग इन दा लोनी स्टीट हुन जड़ा साधा नौजवान संथ है उपागुप ओ हो इकला स्टीट दे विचो गली दे विचो लंग रहे है कितों वाइल ओवरहेट दा लवसिक कोईल्स अटर्ड फ्रोम दा मैंगो ब्रांचीज देर स्लिपलेस प्लेंट हुन ओथे देखो किनी सोनी कभी ने थे इमेजरी यूज किती है कि जितों उपागुप जार है ओथे ही किते लवसिक कोईल्स एंजडियां लवसिक दा मतलब बिरह बिरेंट लवसिक कोंडो ​​खाड़ा कोईल्स देखव लवसिक होरे हैं वह कुछ बोल्रोम दा मेंगो ब्रांचीज उथे मैंगो ट्रेज्नी मेंद e द्र devoted राखची में इस तरहां दा गाना गारी याने ने ते समुआ धी ौनधी उस गाने देश ने किसे थे खीश Nahéta दे कोई कमप्लेंट है जिसनु होन कि बयान कर रही है अने सिर्ग तब आज आ युज़ इंग्ली लाम आ इमेझरी करिसी हुजु और हिंक curriculum जानी इंगलग कौयज में तो कवी नहीं गाल कोर्ल असलस दीटीटन जानी क कवी ने जानी तीटर्व झाक स कर दे वहीं से आपते ही रविंदना टेगोर जी ने लिखी है, ता साधे जड़े गामतोर्ते साधे पार्ती राइटर्ज ने उइदा दे वर्ड्स आम यूस कार विन जित्थों के साधी इंडियन नैस्थी चलक मिल दिया उपागुप्त पास्थ्रू दा सिटी गीर्स एंड स्टूड दा बेस ऑफ दा रामपार्ट हुन उसे महोल दे विच उपागुप्त चड़ा है हो क्योंके मतुरा शेर सुन सान पया ता सिटी गेट पार करके जो शेर दे द्रवजेनियों पार करके अंदर आ जांदा है ते ए सब्सक्राइ एंट्री हन दिया है अधे fine कभी ने एक वूमें दिया तरी यिए जिथे के कुस्चन देनाल थे यह तो ऑनों अहला भाए कि जिमें उसदे पैरांथे कोई इस्तरी कोई आरत अधा है तो एथे पाई हूह जढ़ी बैंगो ग्रोह है जढ़े मैंगो दे ट्रीज ने अमब दे तो स्टुडेन्स सीन फेले हिस metaphor कोई लड़की दे आ झात लेकितины हिए्ट इस लाइन दे विच उस लड़की दी हालत दा जिकर है, कि इस ट्रक विद ब्लैक पेस्टिलन्स, हर बोडी स्पोटेड विद सोर्ज ओफ स्माल पोक्स जड़ी लड़की है जो अपने पेरां ते मिली है ता उस दा जड़ी बोडी है उस दे उपर चेचक दे दाग ने, स्माल पोक्स दे दाग ने, स्पोटेड बहु सारे दाग ने उस तरहां दा कोड होया है बलेक पैस्टिलन्स बचेओ कोड गआ जंद है मतलब उस न हो इस कोड लगगया और ऐंजी हारbyली हरी मुझ दे मॊष्बरी हर दीटा गया और Д ये ऊस नुँछ न्य ने स्थमाश सची जो बहार कड़िता गया उस लड़की दी जड़ी हालत है बहुत ही ज्यादा खराब है एनी बुरी हालत विच लड़की नू देखके उपागुप्त, the ascetic sat by her side उस अन्त उस देख कोड़े बैठ जन्दा है साइट ते took her head on his knees अते अपने गोड़ें ते उस दा सिर अखलना है क्योंकि उस हालत बहुत ही ज्यादा खराब है उस तो देखी नहीं जान दी ते उस दा जो सिर अपने गोड़ें ते रखलना है and moisten her lips with water अते पानी दे नाल उस दे जड़े उस दे लिपस ते लगना है क्योंकि यह लगदा है जिमें उस लड़की ने पानी नी पिता बहुत देर दे बहुत देर दा प्यासी है हूँ and smear her body with sandal balm अते उस दी body दे उपपर जिथे उस दे माता दे दाग हुए हैं चेचक दे दाग हुए हैं उस दे उपपर हो sandal दा बाम लगा के उस दा लेप लगांदा है who are you merciful one? ask the woman हुन्हों जड़ी औरत है उसनों पुछ दी है के तु कौन है द्यालू इंसान? merciful one merciful one द्यालू के तु द्यालू इंसान? तु कौन है? इं मुनता किसे ने इस तरह कदे वी इस तरह मते द्या नीदगाई उस दो मुनता तु कोन है? तपेर अंसर की देंदा सादा यंग एसाटिक सादा नोजवान संत की आंसर देंदा यंग एसाटिक तु कु आज तनु मिलना आये तेरे कोल आये ते मैं तेरे कोल आये हाँ तो आपके तु पतार लाग गया हूना के जड़ी औरत कौन है? यह वासवदतता है, यह वह डंसिंग कर लाही जिसनु के यंग साटिक ने सादे उपगुपन ने क्या सीके कि जदो समय आएगा, सही आएगा, फिर मैं तेरे कोले आवाँगा, आज जो समय आगया, ते आज उपागुप्त उसकोल है. ते स्टूडेंट सानु है थे उपागुप्त दा एक बहुत ही उच्छा करेक्टर देखनू मिल ले, किस तरह उस समय उस औरत नू, उस लेडी नू, डांसिंग कर नू, नहीं उस इख्या देन दा, क्योंकि उनू पता है कि उस टैम उस दी गल नहीं सुननी, लेकिन जदो उस छोफotte हर यगारी उसनू पसंद कारदा उस दा दा देखन जानु है, किनले ज्यादा पाप्लर है, क्योंकि उस दे, पहले सिन लिए उससे न्हें पता लग लाग। है खतम हो गया जो सम्रता वंज़ी खतम हो उसनों उन्हें था के मार मार के मतरा तो बहर कर दिता लेकिन संत लोग था बच्चों संती हों दे तैते अपागुप्त ने जदो सारे लोकाने उसनों दुद्द कारे आज जो हो उसनी ते देखपाल कर ली है तो अज उस दे नाल खड़ा है क्योंकि मैं तो अनू बच्चे ओ शिरुवाद दे विच एक अलकही सी के लव ओफ हुमेनिटी जड़ा है ना मानवता नाल जड़ा प्यार है इस तो पर कुछ नहीं है इंसानों इंसान नाल प्यार रखे एही सब तो बड़ा सनिहा गौतम से उपागुप चाल रहे है तब अच्छे उमीद है कि तो अनू इह पॉइंप बहुत ही वदिया लगी होएगी जे किसे तरह दी भी तो अनू कोई दिकत है ता तुसी मिरनाल कॉंटेक्ट कर सकते हूं इस दी सारी पैराफ्रेज ते एक्स्पलानेशन तुसी अपनी को इस दे विच अपनिया फैर नोट बुक्स ते जरूर नोट करोओ थे मैंनों होजनिया पिक्स जरूर पेजो तनवाद